स्वागत अब अच्छों आपका Self Study के चैनल में और आज की हम अपनी 8th Idioms की वीडियो स्टार्ट करते हैं इससे पहले अगर आपने 7 वीडियो नहीं देखिए तो एक अलग से मैंने प्लेइलिस्ट बना रखी है idiom and phrases करके और हमार वीडियो जो idiom है उसको कर कैसे रहें with images के truth है कि हमें ये अच्छे से याद हो जाए clear ओके पहला idiom देखते हैं bring bring का मतलब लाना bring to light यानि light में लाना यानि रोशनी के अंदर लाना उस चीज को कोई भी चीज अगर चीज रोशनी के अंदर लाई जाती है तो वो बहुत अच्छे से होता है न सच्चाई को रोशनी में लेकर आओ तब पता चलेगा तो वही बात है कि उजागर होना कोई चीज सामने आना तो ये वही चीज है अगर आप इसका meaning भी देखेंगे अब second idiom की तरफ चलते हैं second idiom जो है वो bread and butter है देखो हमारे यहां तो होता है न रोटी रोटी होती है तो हम रोटी खाते हैं तो वहाँ पर जो बाहर के जो लोग है वो bread को प्रेफर करते हैं वो bread खाते है वह रोटी नहीं चलती तो ये जो होती है वो जीवन होता है ना कमाने के लिए उसको क्या कहते है लाइफ फूड कहते है लिवली हूड कहते है तो उसके लिए ये यूज किया जाता है कोई इंसान अपने जीवन यापन के लिए कोशिच कर रहा है मेहनत कर रहा है किसके लिए ब्रेड और बटर कहा सक यानि जीवन चलाना या भोतिक भलाई इसको इंग्लिश में कहीं तो material welfare यानि अपनी जीविका चलाने के लिए महनत करना अपने अर्निंग पर dependent होना यहाँ पर clear हुआ तो bread and butter का मतलब हो था उप जीविका कमाने के लिए महनत करना है फिर अपनी अर्निंग करना ओके second idiom के बाद चलते हैं अपने third idiom के तरफ यह है back stair gossip यानि आप सीडियों के पीछे खड़े होकर यहाँ पर क्या कर रहे हैं छुपके से gossip कर रहे हैं तो यह काम कौन करते हैं देखो यह काम करते हैं जो लोग नोकर होते हैं उनके बीच में गपशप होती है यहाँ पर clear हुआ तो नोकरों के बीच की जाने वाली यह गपशप आती है इसको कहते हैं back stair gossip okay English में कहीं तो talk among servant या फिर unfair talk भी होता है यहाँ पर कोई साई ढंक से बात ना करना जुरूरी नहीं कि नोकरों के बीच में यह unfair talk भी हो सकते हैं कोई और भी कर सकते हैं लेकिन ज़्यादे तर नोकरों के लिए यह यूज किया जाते हैं फिर हम देखते हैं अपने fourth EDM के तरफ fourth EDM है वो है by and by आप यहाँ पर देखें तो एक कच्वा जो एक snail को लेके चल रहा है snail तो भाई है इसकी speed तो already कम होती है इससे भी कम होती है तो दोनों की speed कम हो रही है तो by and by का मतलब बनता है धीरे धीरे यानि बहुत ज़्यादा slow English में बोलें तो slowly तो by and by का मतलब होता है slowly clear हुआ last idiom की तरफ आते है last जो idiom है वो है x out x out यानि x का मतलब होता है कुलाडी और out का मतलब होता है निकालना यानि कुलाडी निकालना देखो इसका कोई meaning तो बनेगा नहीं लेकिन यह आप लोगों को याद करना पड़ेगा बाहर निकालना कुलाडी नहीं कोई चीज बाहर निकालना किसी चीज को बाहर निकालना या फिर करें तो turn out clear हुआ okay तो यह तो थे आज आज आपके 5 idioms समझ में आये हो तो उमीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गये होंगे अगर समझ में आया है तो क्या करेंगे आप इस वीडियो को like करेंगे चैनल को subscribe करेंगे और दोनों काम एक कर सकते हैं आप मतलब इस वीडियो और चैनल के साथ वो क्या है वो share करना समझ में आया अगर इस वीडियो से related आपको PDF चाहिए तो आपको क्या मिलेगा इस वीडियो के description box में एक link मिलेगा किसका टेलिग्राम का साथ इसाथ Facebook का तो जाकर आप दोनों को वहां पर जोइन कर सकते हैं वहां पर आपके exam के point of view से बहुत सारी चीजे वहां पर provide की जा रही है तो बस आज के लिए इतना है था इस वीडियो में thank you